Hello Everyone, मैं हूँ रूपाली और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Roopali's Kitchen में। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन घर में आसानी से बन जाने वाले रेस्टोरेंट स्टाइल tandoorichicken की रेसिपी लेकर आई हूँ और आशा करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe to my channel और ये वीडियो अगर पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए रेसिपी में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है chicken, ये मैंने chicken लिया है और इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था और अब यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ नमक और अदरक लहसुन का पेस्ट हमने इसमें ऐड किया है। तो यहाँ पे ये हमने लिया है हंकट, जो दही होता है उसको मैंने टांग के रख दिया था जिससे उसका सारा पानी निकल गया था। उस दही को हमने यहाँ पे यूज़ किया है एज ए मैरिनेशन। मैरिनेशन हम इसी से करेंगे। तो यहाँ पर अब मैं ले रही हूँ कुछ सूखे मसाले जिसमें है लाल मिर्च, कसूरी मेथी, कोरिएंडर पाउडर, हल्दी और जीरा पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, ब्लैक आ, क्या बोलते हैं गरम मसाला और पेपरिका पाउडर। इन सभी को हम एक एक चम्मच मैंने ये सारे लिए हैं, हल्दी केवल आधा चम्मच लिया है। तो इन सभी मसालों को अब हम अपने chicken में डाल देंगे और अब हमें करनी है अपने chicken की मसाज। जी हाँ, अपने हाथों से हमें chicken की अच्छे से मसाज करनी है। ये पूरा मसाला जो है हमारे chicken में अच्छी तरीके से लग जाना चाहिए, उसके रग रग में मसाला भर जाना चाहिए। इस तरीके से हमें उसकी मसाज करनी है, है ना। मसाज वैसे भी सभी को अच्छी लगती है। तो यहाँ अब मैं डाल रही हूँ इसमें सरसों का तेल। सरसों का तेल आप कोई और तेल भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने सरसों का तेल किया है और वैसे सरसों का तेल ही इसमें यूज़ किया जाता है। और यहाँ पे मैंने डाला है रेड कलर, क्योंकि मेरे पास में ऑरेंज कलर था नहीं तो मैंने रेड कलर डाल दिया। अगर आपके पास ऑरेंज कलर हो या तंदूरी कलर हो तो वो डाल सकते हैं। अब यहाँ पे हम डालेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट, जिसे कहते हैं मीठा सोडा। चुटकी भर हमें मीठा सोडा, मतलब एक आधे चम्मच से भी कम हम मीठा सोडा डालेंगे इसमें। इससे आपका chicken जो है ना बहुत अच्छे से पक जाएगा, बहुत अच्छा बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा, अंदर से जूसी और सॉफ्ट। इसको भी हम अच्छे तरीके से पूरे मसाले को के साथ में इसे chicken के चारों तरफ अच्छे से लगा देंगे, अच्छे से हम मसाज देंगे। और हमें अपने chicken को जो है आ, कम से कम दो घंटे के लिए हम इसे मैरिनेट करने के लिए रखेंगे। और आप जितना ज़्यादा रखेंगे आपके chicken में उतना ही ज़्यादा फ्लेवर आएगा। तो मैंने यहाँ पे दो घंटे रखा हुआ था, अब मेरा chicken मैरिनेट हो चुका है। तो यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा चाट मसाला और एक आधा नींबू का रस। तो अब इसको भी डाल के हम इसकी फिर से मसाज कर देंगे। ये नींबू का रस और चाट मसाला भी चारों तरफ लग जाना चाहिए अच्छे तरीके से। तो आप देख सकते हैं हमारे chicken में काफ़ी अच्छा कलर आ गया है। पहले मैं डर गई थी रेड कलर डाल के <laughs> पर फिर लेकिन काम चल गया मेरा, मैंने थोड़ा सा ही डाला था। अब हमने एक पैन लिया है, उस पैन को हमने पहले से हाई हीट पे गर्म कर लिया है और हम अपने chicken के पीसेस को इसमें डाल देंगे और जो हमारा थोड़ा सा मसाला होगा ना, जो बचा हुआ होगा वो मसाला भी हम इसमें डालेंगे। और कम से कम पाँच छः मिनट सेकने के बाद में हम अपने पीसेस को पलट देंगे, क्योंकि हमें इसमें कलर चाहिए। आप देख रहे हैं ना, ये ग्रिल मार्क जो आते हैं तवे के, ये हमें चाहिए। अभी हम अपने chicken को तवे पे ही पकाएंगे। मैं एक एक करके अपने पीसेस, अपने नहीं सॉरी chicken के पीसेस को पलट पलट रही हूँ कि अपने जूसेस में ही पक जाएगा। अभी कम से कम हम एक पाँच दस मिनट के लिए अपने chicken को ढक के पका लेंगे। तो मेरा chicken यहाँ पे, मतलब मेरा नहीं, chicken यहाँ पे पक चुका है। तो हमारा chicken तो पक गया है, मसाला अच्छे से कोट हो गया है। अब हमें क्या करना है, tandoorichicken की फीलिंग तो तभी आएगी जब उस पर ग्रिल मार्क्स होंगे। वो जो tandoor से गर्मा गर्म निकलने पे जो मार्क्स होते हैं ना, वो हमें चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस तरीके ये जो जाली है ये मार्केट में मिलती है, ईजीली मिल जाती है आजकल। तो ये मैं ख़रीद के लेकर आई थी। अब हम इसके ऊपर अपने chicken को रख के गैस के ऊपर हम इसके ऊपर जो ग्रिल मार्क्स हैं वो लेकर आएंगे। इससे क्या होगा, एक तो एक हमारा जो मसाला chicken के ऊपर है वो भी उसके ऊपर अच्छे से पकड़ लेगा। हमारा chicken के पीसेस जो हैं वो उस मसाले को अच्छे से पकड़ लेंगे। और इसके ऊपर जो ग्रिल मार्क्स आएंगे ना, वो तो क्या कहने, वो, वो आपको बिल्कुल देख के लगेगा कि हाँ भाई ये तो, ये देखिए आप, ये कितने अच्छे से ग्रिल मार्क्स आ गए हैं, बढ़िया धुआं धुआं निकल रहा है। और बहुत इस वक्त किचन में इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी कि मैं आपको क्या ही बताऊँ, बहुत अच्छी। तो अब हमारे chicken जो है वो पक चुका है, ग्रिल मार्क्स आ चुके हैं। तो अब मैं इन पूरे पीसेस को एक बॉल में निकाल लेती हूँ अलग से, क्योंकि अभी हम इस पर एक मैजिक करेंगे। आप देखिएगा, ये है हमारा मैजिक इंग्रेडिएंट बटर। बटर किसी भी चीज़ में डलता है तो उसकी टेस्ट को चार गुना कर देता है। ये सॉल्टेड बटर है, इसको हम इसके ऊपर डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिससे ये चारों तरफ से इसके ऊपर कोट हो जाए और इसका टेस्ट जो है वो चार गुना बढ़ जाए। ऊपर से मैं इसमें चाट मसाला डाल रही हूँ और इसको एक बार और मिक्स कर लूँगी चाट मसाला डाल के। तो यहाँ पे हमारा tandoorichicken जो है वो बन के तैयार है, डिलीशियस सा होममेड, आसानी से बन जाने वाला tandoorichicken. और ये रेसिपी आप सच में ट्राई कीजिए, अब मैं गारंटी लेती हूँ आपको ये बिल्कुल बाज़ार वाली फीलिंग देगा, होटल वाली, रेस्टोरेंट वाली, ढाबे वाली, कुछ भी कहिए आप, ये आपको बिल्कुल वही फीलिंग देने वाला है। और देखने में तो ये बिल्कुल वैसा ही लग रहा है, कोई चेंज नहीं है। अंदर से हमारा chicken बिल्कुल जूसी बना हुआ है। इसको आप सैलेड के साथ में या प्याज के साथ में, नींबू और ये चटनी मैंने बनाई थी इसके साथ मैंने सर्व किया है। थोड़ा सा धनिया डालेंगे और ये मेरे हस्बैंड ने इसमें पुदीना की पत्ती से फाइनल टच दिया है। तो मैं आपको बता रही हूँ, ये देखिए chicken कितना बेहतरीन पका हुआ है और ये इतना टेस्टी था कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। आप ज़रूर ट्राई कीजिए इसे घर में एक बार और अपने फैमिली को खिलाइए, आपकी फैमिली वाले आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। ऊपर से लगाइए नींबू, एक प्याज का पीस, चटनी में डिप करिए और इंजॉय कीजिए, बहुत मज़ा आएगा आपको इसको खाने में। आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ इस वीडियो को अगर ज़रा से भी पसंद आती है तो इसे लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं या दूसरी बार आए हैं या कितनी भी बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ आपसे अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।